कौन, क्या, कब, कहाँ, क्यों और कैसे? आप प्रश्न पूछें, हम उत्तर देंगे। फोटोकॉपियर पहली बार किसने बनाया? राजेश कुमार, नई दिल्ली। वर्ष 1907 में रोचेस्टर की Rectigraph company New York, America द्वारा इसकी मार्केटिंग की गई थी। रेक्टिग्राफ मशीन के पेटेंट धारक जॉर्ज सी बिल्डर थे, जिनके मन में इससे चार वर्ष पूर्व अमेरिका के ओक्लाहोम शहर में लैंड क्लेम कार्यालय में काम करते हुए ये विचार आया था। कानूनी दस्तावेजों की अनुकृति या नकल की निरंतर आवश्यकता के कारण या तो उन्हें दस्तावेज़ फिर से टाइप करना पड़ता था या फिर हाथ से उनकी नकल लिखने का श्रमसाध्य काम करना पड़ता था। इन दोनों की अपेक्षा एक बेहतर तरीके की खोज ने उन्हें इस आविष्कार की ओर अग्रसर किया। उन्होंने इसका प्रारंभिक उपयोग साधारण ड्राई प्लेट कैमरे के माध्यम से किया, लेकिन आगे चलकर इसका जो प्रोटोटाइप आदि प्रारूप रेक्टिग्राफ फोटोकॉपियर बना, उसे पहली बार वर्ष 1906 में पेटेंट किया गया था। वर्तमान महाद्वीप कब निर्मित हुए थे? मोहम्मद जमाल, पटना, बिहार। जब तेल निर्मित होना प्रारंभ हुआ था, उस समय पृथ्वी के भूपृष्ठ में एक बृहद बदलाव ने स्थान लिया, जिसका परिणाम धीरे धीरे वर्तमान महाद्वीपों की रचना के रूप में दिखाई दिया। पहले एवं हाल ही के वर्षों में भी किए गए अनेक अध्ययनों ने इस सिद्धांत की पुष्टि की है कि अत्यधिक महाद्वीपीय द्रव्यमान ने प्रारंभिक अवधि में समुद्र को बाहर की ओर धकेला और यह अनेक टुकड़ों में विभाजित हो गया। पृथ्वी के ये टुकड़े हज़ारों लाख वर्ष तक विस्थापित होते रहे थे। अंततः मध्य क्रिटेशियस एवं प्रारंभिक टर्सरी काल 10 करोड़ से 5 करोड़ वर्ष पूर्व के बीच ये टुकड़े पुनः विभाजित हुए, जो आज के महाद्वीप के आकार के रूप में मान्य हैं। ये खंड अभी भी अलग अलग तैर रहे हैं। जर्मन मौसम विज्ञानी अल्फ्रेड वेगेनर 1880 से 1930 द्वारा पहली बार एक रोचक विचार प्रस्तुत किया गया, जिसे महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। वेगेनर, जो एक साहसी अन्वेषक एवं अनुभवी भूगर्भ शास्त्री भी थे, ने वर्ष 1912 में एक पुस्तक में अपने विचार प्रकाशित किए। इस विचार ने वैज्ञानिक समूह में स्वाभाविक रूप से एक बड़ा आंदोलन खड़ा कर दिया, जो शीघ्र ही दो समूहों में विभाजित हो गया। एक समूह उनके समर्थकों का था तो दूसरा उनके विरोधियों का। दोनों समूह उनके सिद्धांत को प्रमाणित करने या अप्रमाणित करने के लिए व्यग्र थे। वेगेनेर के विचार का निष्कर्ष ये था कि बहुत पहले महाद्वीपीय द्रव्यमान एकल खंड के रूप में एक साथ अस्पष्ट रूप से संयुक्त थे, जिन्हें वेगेनेर ने पेनेजिया कहा। पृथ्वी का शेष भाग पानी के आदिम द्रव्यमान द्वारा ढका हुआ था, जिसे पेंटालेक्सिया कहा गया। आदि नूतन काल के दौरान लगभग पाँच करोड़ वर्ष पूर्व उसमें धीरे धीरे लेकिन निरंतर होने वाली एक गति आरंभ हुई। इससे पेनेजिया विखंडित हुआ तथा वे पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण एक दूसरे से अलग हो गए। ये टुकड़े एक दूसरे से इस तरह विस्थापित हुए जैसे वे भारी एवं अपेक्षाकृत अधिक लचीले आधार पर तैर रहे थे।
वेगेनर के अनुसार इस बदलाव के कारण पृथ्वी के भूपटल में कई वलन फोल्ड बन गए, जो उदात्त पर्वत श्रृंखला के रूप में ऊपर उठ गए और वे अभी भी विश्व में अपना अस्तित्व बनाए हुए हैं। सबसे कम समय में विश्व के प्रत्येक देश की अकेले यात्रा करने का रिकॉर्ड किस महिला के नाम अंकित है? सुनील कटोच, कांगड़ा, हिमाचल प्रदेश। सबसे कम समय में विश्व के प्रत्येक देश की अकेले यात्रा करने का विश्व रिकॉर्ड संयुक्त राज्य अमेरिका के कनेक्टिकट राज्य की सुश्री कैसी डी पैकोल के नाम है, जिन्होंने 18 मई 10 दिनों अथवा पाँच दिनों की अवधि में विश्व के सभी एक सौ छियानवे देशों की यात्रा करने में सफलता प्राप्त की। 27 वर्षीय सुश्री पैकोल ने एक्सपीडिशन एक सौ छियानवे नाम से अपनी महत्वाकांक्षा यात्रा 24 जुलाई 2015 को आरंभ की और 2 फरवरी 2017 को योजना के अनुसार सफलतापूर्वक पूरी की। उन्होंने लॉस एंजलिस से अपनी यात्रा आरंभ की और सबसे पहले पलाऊ गई, जबकि यमन उनकी यात्रा का अंतिम पड़ाव था। ये सभी यात्राएँ उन्होंने अकेले की और प्रत्येक देश में मात्र दो से पाँच दिन बिताए। उन्होंने अपने इस अभियान की सभी यात्राओं का ऑनलाइन अभिलेखन भी किया। साथ ही उन्होंने धन बचाने के उद्देश्य से इंस्टाग्राम पर अपने तीन लाख फॉलोअर्स के बीच प्रचार के बदले में इको फ्रेंडली होटलों में ठहरने का प्रबंध किया। सुश्री पैकोल ने अपने ही देश के यिली लियू का 16 फरवरी 2011 का रिकॉर्ड तोड़ा, जिन्होंने तीन वर्ष, तीन माह और छह दिनों में उस समय विश्व के सभी एक सौ चौरानवे देशों की यात्रा का रिकॉर्ड बनाया था। वे सबसे कम समय में अकेले विश्व के सभी देशों की यात्रा करने वाले पहले यात्री और पहले पुरुष यात्री अब भी बने हुए हैं। सुश्री पैकोल इस रिकॉर्ड के साथ सबसे कम समय में विश्व के सभी देशों की यात्रा करने वाली पहली महिला यात्रा भी बन गई। पशु संसार में विभिन्न प्रजातियाँ अपनी सुरक्षा कैसे करती हैं? योगेश ठक्कर, भोपाल, मध्य प्रदेश। प्रकृति विभिन्न प्रकार के पशु, पक्षी, सरीसृप एवं कीट पतंगों से भरी पड़ी है, जो अपने शत्रुओं से अपनी सुरक्षा के लिए उत्तम युक्ति भी रखते हैं। हम गिरगिट से अत्यधिक परिचित हैं, जो संकट की सूचना मिलते ही अपना रंग परिवर्तित कर लेता है। उष्णकटिबंधीय दीमक लूटपाट करने वाली चींटियों से अपने घरों को बचाने के लिए तेज़ी से काम करने वाले एक प्राकृतिक गोंद का प्रयोग करती है। दीमक के सैनिक अपने चारों ओर कई सेंटीमीटर के क्षेत्र में अपने सिर पर बने छिद्र या रंध्र से लसीले द्रव्य की धारा छोड़ते हैं और ये लसीला द्रव्य आक्रमण करने वाले को गतिहीन बना देता है। उत्तर अमेरिका की उल्लू तितली अपने पंखों पर एक जोड़ी भयानक आँखों को प्रदर्शित करके आक्रमण करने वाले जीवों को स्वयं से दूर रखती हैं। उल्लू के जैसी ये मिथ्या या भ्रामक आँखें संपूर्ण भ्रम पैदा करने के लिए प्रकाश की झलक तक अपने में शामिल कर लेती है। कुरंग, हिरण या मृग एवं चिंकारा अपने परभक्षियों जैसे शेर, चीता, हाइना से बचने के लिए अत्यधिक तेज दौड़ते हैं, लेकिन अफ्रीकी इम्पाला अपने शरीर के पीछे के भाग को धनुषाकार बनाकर हवा में तीन मीटर तक सीधे ऊपर छलांग लगाकर स्वयं को बचाते हैं।
जिसे प्रोकिंग कहा जाता है। इस तरह की लगातार स्प्रिंग जैसी उच्च छलांग उसके परभक्षियों को असमर्थ करके इम्पाला को दूर भाग जाने का अवसर देती है। कन खजूरा या गोजर की कुछ प्रजातियाँ अपने आप को बचाने के लिए रासायनिक युद्ध के घातक स्वरूप को विकसित कर चुकी है। वे अपने शरीर के पार्श्व में बने सूक्ष्म द्वार या छिद्र के द्वारा प्राणघातक हाइड्रोजन साइनाइड गैस के बादल या गुब्बार छोड़ती है। यहाँ चमकीले रंग वाले जहरीले मेढक भी है जो अपने शत्रुओं को दूर रखते हैं। उस तरह के कीटों के बारे में क्या कहा जाए, जो अपने संपूर्ण शरीर को मोटे पर्ण समूह या पर्णावली में छिपाने के लिए अनुकूलित होते हैं। रंग योजना इतनी भ्रामक होती है कि कोई भी एक कीट को क्षयशील पत्ता समझने की गलती कर लेगा। यहाँ ऐसे कीट पतंग हैं जो टहनी जैसे दिखते हैं तथा पतंगा या शलभ पक्षियों के बीट के सदृश लगते हैं। बुद्ध को देखना क्यों कठिन है? मोहम्मद आसिफ, पहलगाम, जम्मू एवं कश्मीर। सबसे आंतरिक ग्रह बुध पहले सूर्य के एक तरफ़ एवं फिर दूसरी तरफ़ झूलता प्रतीत होता है। ये प्रतीति दीर्घाकरण के रूप में जानी जाती है। पूर्वी दीर्घीकरण सूर्य के बाईं ओर जैसा उत्तरी गोलार्ध से देखा जाता है के समय ये सूर्यास्त के बाद पश्चिमी आकाश में निम्न स्थिति में होता है। पश्चिमी दीर्घीकरण के समय उषाकाल में यह आकाश के ऊपर चढ़ता है। इन सब समय ये एक तारे के जैसा दिखता है। बुध उसी समान दीर्घीकरण में वापस लौटने में लगभग 116 दिन का समय लेता है, इसलिए प्रत्येक वर्ष यहाँ तीन सुबह एवं तीन साय दीर्घीकरण के होते हैं। पृष्ठ सतासी। याक कहाँ पाए जाते हैं? विनायक कामटे, थाने, महाराष्ट्र। याक मवेशी परिवार का स्थूल संरचना वाला झबरेदार पशु है। दो मीटर से अधिक लंबा या ये पशु तिब्बत एवं लद्दाख तक सीमित हैं। ये अत्यधिक निर्जन, ठंडे एवं अन्य वन्य पर्वतों में रहता है। याक छोटी घास, काई एवं शैवाक खाता है। अत्यधिक भव्य दिखने वाला बहुउद्देशीय पशु याक दूध, ईंधन, खाद, ऊन एवं चमड़ा प्रदान करता है तथा ये परिवहन का साधन भी उपलब्ध कराता है। दक्षिणी ध्रुवीय ज्योति एवं उत्तर ध्रुवीय ज्योति के बीच क्या अंतर है? मुकुंद राव, भटिंडा, पंजाब। दक्षिण ध्रुवीय ज्योति इसे दक्षिणी प्रकाश भी कहा जाता है। दक्षिणी गोलार्ध में अधिकांशतः लगभग 70 डिग्री दक्षिण अक्षांश में देखी जाती है। ये पर्दा चाप या वृत्तांश, किरण, पट्टी एवं पंखे के आकार की चक्राकार सहित अनेक स्वरूपों या आकारों में होती हैं।
दक्षिण ध्रुवीय ज्योति की चर्चा अनेक दक्षिणी भूभागों की पौराणिक या काल्पनिक कथाओं में सुनाई पड़ती है। उत्तर ध्रुवीय ज्योति, जिसे उत्तरी प्रकाश भी कहा जाता है, अधिकांशतः लगभग 70 डिग्री उत्तर अक्षांश पर उत्तरी गोलार्ध में देखी जाती है। ये कभी कभी दक्षिण तक जैसे मैक्सिको में भी देखी जाती है। ये भी पर्दे, चाप या वृतांश, किरण पट्टी एवं पंखे के आकार की चक्राकार सहित अनेक स्वरूपों में होती है। दक्षिण ध्रुवीय ज्योति एवं उत्तर ध्रुवीय ज्योति दोनों मुख्यतः उच्चतर अक्षांशों पर ही दिखने योग्य होती है। कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य का नाम Guinness book of world records में क्यों अंकित है? दक्ष कपिला, नई दिल्ली। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में 25 दिसंबर 2016 को 6117 नर्तकों ने कुचिपुड़ी शैली में जयमू जयमू शीर्षक नृत्य प्रस्तुत किया, जिसने सर्वाधिक नर्तकों द्वारा एक साथ प्रस्तुत नृत्य के विश्व रिकॉर्ड के रूप में Guinness book of world record में स्थान प्राप्त किया। ये नृत्य राज्य के भाषा और संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित पाँचवें अंतर्राष्ट्रीय कुचिपुड़ी नृत्य सम्मेलन में के महावृंद नाट्यम भाग में प्रस्तुत किया गया। बारह मिनट की इस प्रस्तुति की वेमपति चिना सत्यम ने कोरियोग्राफ किया था और इसमें पूरे भारत सहित अमेरिका, संयुक्त अरब अमीरात, ब्रिटेन, रूस, हांगकांग और मॉरिशस के नर्तक सम्मिलित थे। इस प्रस्तुति ने 2012 में हैदराबाद में 5900 नर्तकों द्वारा प्रस्तुत किए गए कुचिपुड़ी नृत्य का ही रिकॉर्ड तोड़ा। करबला कहाँ है एवं किस लिए प्रसिद्ध है? सुश्री नलिनी मदुरई, तमिलनाडु। करबला इराक में तीर्थयात्रियों का एक धार्मिक शहर है, जो शिया मुसलमानों के लिए अत्यंत पवित्र है। यहाँ 680 ईस्वी में हुसैन इब्न अली, पैगंबर मोहम्मद के पौत्र एवं शियाओं की दृष्टि में वैद्य खलीफा का उम्मायद खलीफा, जिसे हुसैन के अनुयायियों ने मान्यता देने से इनकार कर दिया था, की सेनाओं के साथ संघर्ष हुआ था, जिसमें हुसैन अली मारे गए थे। यहाँ विद्यमान हुसैन की कब्र एक पवित्र मकबरा बन गया एवं शिया लोग इस धार्मिक स्थल में दफन होने को एक महान सम्मान के रूप में देखते हैं। चंद्रग्रहण क्यों लगता है? सुश्री प्रिया राज, नैनीताल, उत्तराखंड। पृथ्वी सूर्य से दूर अंतरिक्ष में एक लंबी छाया बिखेरती है। यदि चाँद इस छायांकित भाग से होकर जाता है तो यह अस्पष्ट या धुंधला दिखता है। ये केवल पूर्ण चंद्रमा के उदय होने पर ही संभव हो सकता है। तब ये सूर्य के विपरीत होता है। वैसे चंद्र की कक्षा थोड़ी झुकी होती है, जो प्राय छाया की ओर होती है। पृथ्वी की छाया वास्तव में काली नहीं है। सूर्य की कुछ किरणें छनकर लालिमा लिए हुए इनमें जाती है एवं ग्रहण ग्रस्त चाँद प्राय गहरे तांबे के रंग का होता है। दोनों के मिश्रण का रंग काला हो जाता है। जब चंद्रमा छाया के केंद्र से होकर जाता है, तब पूर्ण चंद्रग्रहण डेढ़ घंटे से अधिक समय तक रह सकता है। केंद्रीय प्रछाया के चारों ओर बाह्य छाया या उपछाया हल्की होती है, लेकिन उस उपछाया को देख पाना कठिन होता है। पृष्ठ अठासी।